कि मिटर प्रीज या स्लाइड वायर प्रीज क्या होता है वीटर ब्रीज एक ऐसा डिवाइस है या जिसको स्लाइड वायर ब्रीज कहा जाता है यह एक ऐसा डिवाइस है जिसे हम रेजिस्टेंस को कल्कुलेट करते हैं ठीक है और हमने फ़र सो एक पड़ा था वीड स्टॉन ब्रीज इसी प्रिंसिकल पर ताम नहीं है कुछ इस तरह का सिस्टम है अगर हमारे पास चार रिजिस्टर इस तरह से हैं और इनकी वैल्यू अगर मैं दे दूँ पी क्यू आर और एस और यहां में गैलवनो मेटर लगा दिया जाए बीज में ठीक है तो अगर यह पी बाई आर इस इकूल टू क्यू बाई एस हमारे इस ने पहिस पास आता है मतलब इन दो रीजस्टेंस की वैल्यू का रेश्यो और इन दो रीजिस्टेंस की वैल्यू का रेश्यो होता है तो हमारे पास ब्र suiv्च Den consider सक्वारमन कोई जो इसवार में यह लेकिन अगर यह balance है, मनला कुछ इस तरह से, P by R is equal to Q by S के equal, इनकी values आती हैं, तो हमारे पास जो यह bridge होगा, यह balance होगा, उस time पे galvanometer से कोई current flow नहीं करेगी, ठीक है, इसी concept के basis, इसी principle पे हमारे पास meter bridge काम करता है, ठीक है, थोड़ा सा इसकी construction समझते हैं, कैसा है, देखें, हमारे प बूड़न बोड के उपर एक wire लगी होती है, जिसकी length होती है, 100 cm, यह जिसको हम 1 meter भी कह सकते हैं, ठीक है, और यह wire किसकी बनी होती है, यह बनी होती है, constantin और magnet की, यह तो constantin होता है, मैगनन होता है, वैसे constantin क्या होता है, बता है किसी को, यह एक alloy होता है, copper और nickel से बनता है, एक हमें उस हिसाब से होता है तो ठीक हैं और इसका और दूसरी बात यह जो आलोस होते हैं कि इसका टैमपरhture कोफिशेंट आप रेजस्टेंस पता यह क्या होता है दढ़े प्याधा है कि आप मांने कि 11 جव्यड बहुत कांग हुती है कि बाता जाइब पढाना पड़ेगा तब जाके थोड़ा सा चेंज आएगा रेजस्टेंज में इसलिए हम यह कह सकते हैं कि टेंपरेचर इंडेपेंडेंट है इसलिए इसलिए तेंपरेचर का कोई खास असर नहीं पड़ता है जैसे आगर आपको कम से कम हजार दोर्जा डिगरी चेंज करना पड़ेगा तब जाके थोड़ा सा 0.5-0.10 ओम चेंज आएगा अब आप खुदी सोचो आगर मैंने मैं सरे 25 से 26 डिगरी का दो टेंपरेचर है 25 से 35 डिगरी का दो क्या फरक पड़ेगा तो इनमें टेंपरेचर का खास फरक नहीं पड़ता है ठीक है अब देखो यहां पर क्या होता है वायर है इसके साथ एक सिंपल सा स्केल लगा जाता है स्केल मेजरेबल स्केल जिसे मेजर करते हैं स्केल तो इस पर लिखा होता है वांटो हेंडर रीडिंग ठीक है उसके बाद इसको यहां से लगाया जाता है बैटरी के साथ सात में के होती है कि कि आपको संक के अंदर की होती कि ऐसा नो जा फिए इस के वारब बंदी को एक बाब होते हैं वह बार समय के साथ सूच होता है वैसे में एक सुछ होता है जिसको की बोला टीक है और साथ ही साथ एक रिहोस्टेर होता है इसके साहत है था कि हम करन को सब्सक्राइब देख सकते हैं कहीं जगा एंबीर भी दिखाया होता है आप आप कि कराण की रीडिन देता है कि हमें कितनी सी एड़िस करनी हम ठीक है तो यह थोड़ा सा यह जो यह गय बाहर की डा संग यहां पी मैं यहां से कुछ इस तरह से होती है और यह कॉपर की स्ट्रिप्स लगी होती है कुछ इस तरह से यह यहां पे खाली स्पेस होती है यहां पे क्या किया जाता है यहां पे एक रिजिस्टर लगाया जाता है जिसकी वैल्यू पता होते है जैसे पी नाम देता है उसको में और यहां पे वो रिजिस्टर लगाया जाता ह है जिसकी हमें वेल्यू कल्कुलेट करनी है यह वह इसको क्यों नाम रख देते हैं और यह हमें पता नहीं है हम इसको कैसे निकाल सकते हैं इसी कॉंसेट के बेसिज पर यह आप ऐसा समझ लो कि इसकी एप्लीकेशन जो वीट स्टोन ब्रिच है उसकी एप्लीकेशन है ठीक है यहाँ पर क्या होता है यहां तक समझा ही सरकुट है यहां से एक उायर ली जाती है ऐसे के साथ एक अ फ्री एंड होता है मेटल की डाल दू और आगे से बहुत शार्प बना दू उसको शार्प एज बना दू और उसको वायर के साथ मतलब ये बनेगा मेरे बाद जौकी जौकी सिंपल एक रॉड है अंदर से उपर से पलास्तिक इसलिए के इंसुलेटेट रहे ठीक है यहां पर लगा होता है ठीक है मेटर स्केल हुआ है ठीक है यह मेटर स्केल लगा हुआ जिस पर लिखा हुआ है अब क्या करेंगे हम यह जो जौकी है हम इसको इस वायर के उपर जबाएंगे ठीक है एक पॉइंट हमें ऐसा मिलेगा माद ओट जेपॉइं जहां पर हमें ग्यलवेन्वेंटर पर रीडिंस देखो अगर मैं इसको वीड स्टोन ब्रिज बनाऊ यह भी जो है इसको में यहां पर लिखसकता हूं, ठीक है, क्यों है यहां पे यहां पर और यहां पर बीच में, इनके बीच में से एक वायर है, जिसके साथ 10 mm लगा हुआ है, दूसरी साइड एक वायर है इसका तो और दूसरी वायर यहां से, इसका भी कुछ रिजिस्टेंस है, क्योंकि देखो आप रिजिस्टेंस जो है, यहां पे इसकी वैल्यू चेंज होगी, अगर मैं इस जॉकी को इदर उदर ले जाओ, तो एक पॉइंट हमें ऐसा मिलेगा जहां पे यहां पे बैलन्स, जी में जीर जालें की कैसे वायर का, हमें सर्फ निकालना जो मंदब मेजर करना है वो इसका करना है, लेकिन आप हमें पहले यहां पे देना, यहां पे क्या होगा, इनकी वैलियू क्या होगी, जैसे इसको मैंने P माना Q, इसको मैं R ले ले लेता हूँ और S, ठीक है, ब्रीज तो बैलन् एक बात आपको पता है, वायर सेम ही है, एरिया वायर का सेम होगा, रो जो है वो रेजिस्टिविटी है, वायर की प्रॉपर्टी है, तो ये सेम ही रहेगी पूरी वायर, इसका मतलब ये दो जो है यहाँ पे, तो मैं लिख सकता हूँ, आपको र is equal to k into l, k constant होगा into l, ठीक है, या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, r is directly proportional to l, इसका मतलब इस वायर के लिए, जब आप लेंगे तो resistance बढ़ेगा, ठीक है, तो हमने देखना है, मान के चलो, जो unit length है वायर की, unit length उसका resistance है r, अगर हमें किसी भी length की निकाल नहीं होगी, अगर निकालना है, तो जिसकी जो total length है, उससे multiply करेंगी, ठीक है, अगर unit, मतलब एक centimeter, length का resistance r है, तो 10 का कितना होगा, 10 into r, 10 into r, अब देखो, यहां पे ले लेते हम जो length है, l, कौन सी length, जैसे यहां पे आपने जॉकी को touch किया, तो यहां से इदर length l है, तो उस side कितनी है, total 100 है, 100 minus l लिखेंगे, ठीक है, 100 minus l है, क्यों, total 100 है, 100 में से l minus का दो यह वाली बचे की, अब देखो, अब हम लिख सकते हैं, जो resistance है, resistance आफ, इसको मैं a नाम दे दता हूँ, इसको b, wire, a, j, a, j, इसको मैंने यहां पे r नाम रखा, ठीक है, तो यह कितना है, r into l, r होगर, एक centimeter length का resistance, l से multiply करेंगे, तो इसका resistance निकल जाया, ठीक है, अब बात करते हैं, resistance, आफ, wire, j से b तर, ठीक है, j, b, इसको हमने नाम दिया, s, ठीक है, तो इसकी value रखी, s, तो यह कितना होगा, 100 minus l into r, यही होगा, unit length का, अगर r है, तो यह जो length है, 100 minus l, से multiply करेंगे, दो resistance निकल गए, यह हमने खुदी, यह वाला देखना, जो p है, यह हमने खुदी, यहां पे लगाया हो, एक resistance box होता है, उसमें बहुत सारे resistance होते हैं, तो हम खुद यहां इसको choose कर सकते हैं, एक resistance को, ठीक है, अब देखो, हमारे पास यहां पे क्या आजाएगा, अब क्योंकि bridge balance है, तो मैं यह formula लगा सकता हूँ, ठीक है न, क्योंकि bridge में कोई current नहीं चल रही है, तो मैं लिखाँगा, P by Q is equal to, देखो, यहां पे P by R है न, मैं इसको यहां ले जा सकता हूँ, R को अधर ले जा सकता हूँ, मना मैं इसी को लिख सकता हूँ, P by Q is equal to R by S, एक ही बात है, ठीक है, तो यहां पे मैं P by Q लिखूँ या P by R एक ही बात है, पी बात है, पी बात है, पी अब R कितना है, R मेंने ये वाला रखा है, कितना है R, R की वैल्यू हमारे पास है R, RL, divided by S की वैल्यू कितनी है, 100-L, 100-L into R, ये R और ये R कट जाएगा, हमारे बाद बजा क्या, P by Q is equal to L of 1, 100-L, अब देखो हमें चाहिए Q, तो मैं इसको उल्डा करूँगा, दौनों साइट से, मैं लिखूंगा इसको Q by L, Q by P is equal to 100-L upon L, ठीक है, Q हमें निकालना है Q is equal to 100-L upon L multiply by P, ठीक है, और P की वैल्यू हमें पता है, जो हमने एक खुद एड़िस्ट की है, तो Q की वैल्यू यहां से निकल जाएगी, बात समझेगी, L क्या है, L आपने यह length दोननी है, इसके उपर meter scale लगा है, आपने देखना है कि कौन सा point है, जहां पे आपको galvanometer में 0 rating में लिए, जो 0 rating होगी, वहां से यहां तक होगी L, तो वही आपने value जहां पे डालनी है, आपको Q निकाल जाएगा, ठ तक बात समझेगे, यहां जाएगा, यहां जाएगा, अब देखो, हमने हमने पहले topic discuss किया था, हमने कहा था कि अगर आपके पास cell है, उसका EMF, cell का EMF accurately कैसे major किया जाता है, याद है आपको कुछ, cell का EMF, normal अगर आप एक meter लेंगे, तो उससे आपको exact EMF नहीं मिलेगी, तो हमारे पासी device होता है, जिसका नाम है potential meter, इससे हम potential difference और EMF को accurately measure कर पाते हैं, जैसे देखो, normally अगर आपके पास एक circuit है, जैसे यहाँ पे resistance है और एक battery है, resistance कुछ भी हो सकता है, fan है, cell है, या कोई भी device हो सकता है, ठीक है, अब आपने इन दो points पे potential difference निकालना है, ठीक है, potential difference निकालना है यहाँ पे, तो आपको पता है, यहाँ पे हमें एक formula लगा सकते हैं, V is equal to IR, एक तो इस तरह से निकाल सकते हैं, दूसरा है, कि आप एक volt meter यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है, जब आप volt meter यहाँ पे लगाओगे, तो volt meter जो है, वो थोड़ी सी current इससे ड्रा करेगा circuit से, फिर यहाँ का potential, फिर उसको पता जलेगा, यहाँ पे potential difference कितना है, लेकिन जो potential difference निकालता है, वो accurate नहीं होता है, इसा नहीं है कि मतब बहुत जाला gap होगा, 3 होगा, तो यह 4 दिखाएगा, स्वारी, मतब 4-5 होगा, तो यह 2 दिखाएगा, इतना बड़ा gap नहीं होता है, लेकिन, exact value नहीं होती है, इन दो points पे, कहीं कहीं जगा पे हमें बिल्कुल चाहिए होती है, कि हमें बिल्कुल accurate value मिल अगर आपने एक cell को देखना है, कि वो खराब है कि चल रहा है, जल्दी जल्दी आप मीटर लगाएंगे, तो आपको अगर reading देखती है, 1.5, 1.4 के आसपास, तो आपको होगे ठीक है, लेकिन वहाँ पे आपको rough reading चाहिए, लेकिन जहाँ पे हमें accurate reading चाहिए, वहाँ पे हम potential meter है, यह बिना current ड्राग किये, जैसे यह क्या करेगा, यहाँ से थोड़ी सी current डिकलेगी, फिर यहाँ पे निकल जाएगा, जैसे देखो, यहाँ से कुछ current ड्राग करेगा, यहाँ पे एक m meter लगा होता है, इसके अंदर, वो current डिकालेगा तो और resistance भी इसका होता है, वहाँ current जीरो निकलती है इससे, तो आपको potential difference जीरो देखेगा, कुछ नहीं या value मिलेगी, लेकिन जो potential meter है, वो कोई, जीरो current निकालता है, कुछ भी current निकालता है, तब भी accurately इन दो points का potential difference देता है, हमें ठीक है, अब देखो, potential meter मेने बताया कि एक device है, जिसके थू हम क्या करते है, potential difference को major करते है, दो points में, EMF, दो cells की EMF को compare करते है, internal resistance निकालते है, किसी भी cell का, आज हम समझेंगे पहली ये principle क्या है, उसके बाद इसकी application में, ठीक है, उसी तर जैसे पीसे सा, बिल्कुल उसी तर थोड़ा सा change है इसमें, एक wooden board है हमारे पास, इसके उपर एक wire लगी हुई ह है, उसी constantine या magnet की, ठीक है, यहाँ पर सेम उसी तरह से एक battery, m meter, key और rehoster, इसके साथ connected है, ठीक है, फरक सरफ यहाँ पर कोई resistance नहीं लगा है, जैसे वहाँ पर था, यहाँ पर लेकिन एक, उसी तरह से एक meter scale लगा होगा, जिस पर reading होगी, और यह जो point है, यहाँ से wire निकलती है, यहाँ पर हमें एक world meter लगा देते हैं, ठीक है, और सामने एक jockey, ठीक है, ठीक है, ठीक है हाँ अब देखो, यह जो हमारी अगर पर इस jockey को यहाँ पर किसी point पर touch करता हूँ, ठीक है, इस point पर, तो हमें कुछ potential difference में लेगा, लेगा ना, दो point पर touch किया है, यह wire जो इसका देखो, normally अगर एक wire है, इसमें current चल रही है, यह दो आप points लोगे, तो आपको कुछ potential difference मिलेगा है, ठीक है ना, अगर इसका कुछ resistance है, आपको पता है, potential difference होता है, I into R, अगर resistance की value non zero है, मतलब कुछ value है, current भी चल रही है, तो potential difference होगा, वैसी कि इस wire में, हमने circuit connect कर दिया है, इस wire में current चल रही है, potential difference तो होगा, अगर दो points में लो, ठीक है, अब हमने देखना है, potential difference किस पे depend करता है, देखो, यहाँ में जो circuit है, इसमें हम current को constantly maintain कर सकते हैं, ठीक है, जैसे रहो state लगा हुआ है, बैटरी लगी हो, हम पहले ही measurement देखेंगी, इतनी हमें current चाहिए, जैसे 2.0 ampere, यहाँ पे emitter लगा है, हमने हो state को adjust करेंगे, current 2.0 ampere, flow करेंगी circuit में, ठीक है या तक, अब देखो, हमने देखा कि V होता है, आई, आर की कि अब, जो potential difference होगा, इन दो points के बीच में, अब हमारे पास यह जो आर होता है, यह हमने अभी देखा, यह होता है, रो एल अप करेंगा, आई, रो ए, और एल, अभी मैंने कहा कि current को हम constant रख सकते हैं, maintain कर सकते हैं, area of wire, यह जो यहाँ से यहाँ तक wire लगी है, क्या इसका area change होगा, क्या यह change हो रहा है, नहीं, क्योंकि wire same ही है end to end, तो area भी same, रो जो है वो भी same है, तो हमारे पास यहाँ पे निकल के आत इस case में, अगर हमारे पास area constant है, current constant है, जो potential difference है, वो directly proportional होगा length पे, बनला जब आप यहाँ से point यहाँ लगा देगे, तो आपको ज्यादा potential difference मिलेगा, यहाँ से यहाँ लगा देगे, और ज्यादा potential difference मिलेगा, और अगर यहाँ पे लगा देगे जोगी को, कम potential difference मिलेगा, क्य तो यहाँ से fundamental concept यही है, इस topic का, कि potential difference जो है, वो vary करता है length के हिसाल से, अगर आप length को vary करो, तो potential difference vary होगा, इसको fall of potential भी कहा जाता है, क्यों, potential difference क्या होता है, अभी देखो यह point है, और यह point है, इनमें potential का difference है, इसका मतलब यहाँ पे काम है और यहाँ पे ज्यादा है, जैसे आप दूर जाओगे, potential difference भड़ेगा, मतलब इस point पे और काम होगा इसके मुकाबले, तो जैसे जैसे उदर जाओगे, तो potential drop होगा, मैं कह सकता हूँ, इसलिए इसको कहा जाता है fall of potential, ठीक है, क्योंकि point के साथ-साथ potential drop होता है, ठीक है, अब देखो, यह fundamental, इसका concept समझ आया, कि यहाँ पे concept simple है, कि potential difference जो है, वो length के हिसाब से vary करता है, length भड़ेगी, तो potential difference ज्यादा मिलेगा हमें, काम होगी, तो potential difference काम होगा, ठीक है, अब हम इसकी application पे बात करते हैं, कैसे हम एक circuit में इसको लागा के, हम accurate potential difference को major कर सकते हैं, diagram सेम ही रहेगी, यहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा topic, इसमें हम अभी, potential difference को major करेंगे, potential, potential difference को major करना है, ठीक है, through potential meter, यह बाकी सेम ही रहेगा, हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने circuit, जिसका, हमने potential difference निकालना है, वो यहाँ पे रखेंगे, यह circuit, इसमें एक एक बैटरी, जैसे normal यहाँ पे रखा हुआ है, इसमें current flow कर रही है, तो हमने क्या करना है, इन दो points का potential difference निकालना है, हम वोल्ट मीटर यूज ने करने हैं, हमने potential meter विबूद करना है, अब हम क्या करेंगे, यह एक wire यहाँ से लाई, एक end पे connect की, ठीक है, दूसरी wire यहाँ से निकाली, आगे लगाएंगे, गैदर वेनो मीटर यहाँ ठीक है, और इसके सामने एक लगेगा, जोकी, ठीक है यहाँ पर, अब हम क्या करेंगे, यह जो जोकी है, इसको इस wire पे चलाएंगे आगे पीछे, एक ऐसा point ढूंडेंगे, जहाँ पे इस G में current zero हो, देखो अगर आप normally इसको कहीं touch करोगे, circuit तो यह भी complete होगा, कौन सा, यहाँ से यहाँ तक, complete होगा, तो इसमें point पे यहाँ पे touch करोगे, हो सकता है current ऐसे flow करें, है ना, मतलब दो बैटरी लगी है, उपर से भी current flow कर सकती है, नीचे से भी current flow कर सकती है, ठीक है, तो लेकिन क्या होगा, हम एक ऐसा point ढोटेंगे, जहाँ पे जीव के अंदर current की value zero मिलें हमें, ठीक है, अगर current की value zero होगी, इ इन दो points का, और इन दो points का potential difference equal है, अभी देखो, अगर आपके पास दो wires है, या simple, एक shell आपके पास है, जिसमें charge भरा हुआ है, ठीक है, आपने क्या किया, दूसरे एक shell के साथ connect किया, जिसमें दूसरे में भी charge भरा हुआ है, अगर दोनों shell का potential बराबर है, तो क्या charge मूँ क करेगा इता अंदर, नहीं न मूँ करेगा, अगर दोनों का potential बराबर है, चार्ज मूँ नहीं करेगा, जैसे आप एक conductor में charge भरते हैं एक बार, आपने एक conductor है, आपने एक wire लगा दी, जिससे charge आ रहा है, तो एक time आएगा जो wire का potential है, और जो ball का potential है, वो जब बराबर होगा charge flow करना बंद होगा, जैसे simple आप battery को लगाते हो, चार्जित पे, एक time आता है, बैटरी और जो wire है बाहर से, दोनों का potential बराबर होता है, potential difference, तो current flow करना बंद हो जाती है, वैसे ही, जब हम यहाँ पे wire के उपर एक ऐसा point डोंडेंगे, जहाँ पे potential difference इन दो points का और इन दो points का बराबर हो, तो current flow करना बंद हो जाएगी, current flow नहीं न करेगी, उपर से भी नीचे की तरफ current नहीं करेगी, रुख जाएगी, zero current होगी circuit में, कौन से वाले circuit में, इस वाले में नहीं, उपर वाले में नहीं, यह जो यहाँ से circuit है, इस wire से कोई current flow नहीं करेगी, ठीक है, आई य पोटेंशल डिफरेंस कितना होगा इन दो कोईट्स का सिंपल है हमें पता है कि वी इस एकोल टू अभी हमने फॉर्बला लेखा आई रो एल अपॉन ए यही है इसको आप कॉंस्रेंट रख सकते हैं वी इस एकोल टू आई के आई एल आई जो है इसकी वैल्यू भी आप निका सकते हैं यहाँ इसको ऐख सकते हैं किए प्लिपेटिटेंट और स्पाल गाल सकते हैं अगर यह वायर है यूनिट लेंव hosting होती है तो रिट् Lup इसकंट है तो प्टेंशियल डिफेंस्ट जो होगा इस दो इसके अशार्किट में दोगरल चल रही है आप उजये बताओ किया हमें सर्फ ये लगाई हैं यहां दूसरे तरीके से ढोड सकते हैं हमें हमें पता है यह जो सरकिट है sih इसमें एत्य लगी हुई है यहां पर और पर मैं लख सकता हूं हमें पता यह का यह कितनी चल रहे हैं इस差 हाई हम डूसरा bidding वायर का रजिस्टेंस है मैं लिखूंगा आर प्लस इसका कितना रजिस्टेंस होगा आर इंटू एल है टोटल लेंध आप आयर तो यहां से हम करण्ट की वैल्यू निकल गई यहां पे हम डाल सकते हैं वी इस एकुल टू आई इस एकुल टू आर इंटू एल और आई की वैल्यू डालते हैं आप आर पलस आरा लर आप देखो आर जो है वो पहले ही मेजर किया जासकता है अब हमने अ जो यह इन दोनुफ का पॉटेंशल्ट होगा, वही इन दौनुफ का पॉटेंशल्ट का पॉटेंशल्ट दिफरेंश्च होगा, तो आपके पास value निकल जाएगी, यह पोटेंशल्ट का। आपने जॉकी को इदर उदर चलाना है तब तक चलाते रहना है जब तक जी की वैल्यू आपको जीरो गैल्वेनोमेटर में डिफ्लेक्शन जीरो ना आ जाए ठीक है आई यहां दर बात समय ठीक है ऽिげ काफ़ी है इसके अलावा इसकी एक और अप्लिकेशन है वह भी थोड़ी से बढ़ लेते हैं पोटेंशियो मीटर का यूज यूज किया जाता है एम dèsट न initiatives को भी और निकरने के लिए जैसे आपके पास एक existing Escape दूसरा सेल है उसकी भी कुछ एम्फ की वैल्यू है आप चाहते हो पता करना कि यह जो है इंको पॉंपियर करना चाहते हो इस जो डिवाइस इसके रूम कर सकते हैं कैसे बहुत ही सिंपल है जैसे पिछला वाला साथ कुंपेर एम्फ आपको सेल देखो सेम वैसे ही पोटेंशो मीटर आपके पास है ठीक है बागी सार्केट तो सेम ही रहेगा जो उपर से है बैटरी एम मीटर और रहो स्टेट ठीक है और यहां पर क्या होगा एक वायर होगी है साथ में आपके पास एक मीटर होगा ठीक है यहां पर हम क्या करेंगे एक वायर ऐसे निकालेंगे और यहां पर हम इसको ऐसे जोड़ देंगे इसके साथ एक सेल लगा देंगे इसके साथ दूसरा सेल अभी यह सार्केट में जुड़ी नहीं है तो हम क्या करेंगे सामने अब क्या होगा देखो अभी यह जुड़ी नहीं है दौनों सर्केट से इसको पहले में इसके साथ जोड़ोंगा हमारे पास एक छोटी सी डिवाइस होती है उसको क्या किया जाता है जैसे आप दो वायर्स को यहां से लगा दो एक वायर आगे है इससे अभी आप चाहों कि इन दो वायर्स को जॉइन करना है आप कर सकती हो उससे और इनको निकाल के आप चाहों इनको जॉइन को जॉइन करना यह इसको अब देखो आप किया है उपर वाली ilo को उसके साथ कनेक्ट कर दें इसकी MF है he van और इसकी है उपर वाले को कनेक्ट किया और My trees पर पर आप सिरो म्ला जीरो जब इस ता मतरब इसके एक बाद होगा तो मैं कह सकता हूँ एक बाद होगा जब हमारे पास करण जीरो होगी तो मैं लिख सकता हूँ जो पोटेंशन डिफरेंच उपर है वह लेंथ पे डिपेंड करता है अगर आप इसको आगे बहा दो लेंथ बहाएंगी तो यहां पर इस डायरेक्ली प्रोपोश्ण यहां मैं ऐसे लिख देता हो इन डो पोटेंशन डिफरेंश जो है वह डायरेक्ली प्रोपोश्ण है अब यह ने क्या किया अब आपने क्या किया इस वायर को यहां से निकाला और दूसरे के साथ करेंगे कर दिया इससे निकाला और इसके साथ अनिक्ट कर दिया अब क्या होगा अब आप फिर से डूर्ण होगे दूसरा पोट जहां पे आपको गैल्वन ओवेटर में रेडियम जीरो मिले जैसे ही कारंट की वैलिव फिर से जीरो मिलेगी तो लेंज डिफरेंट होगी क्योंकि से डिफरे को is equal to K L1 upon K L2 के और K constant हिकण जाएगा E1 upon E2 is equal to L1 upon L2 Simple मलब अब अब आपने अगर compare करना है दो cells की EMF को potential meter को इसको इस तरह से joint करोंगे इस सिर्फ L1 और L2 की value गूल के अब अगर आपको पता होगी aquiomf जैसे यहाँ पे एक सेल کی पता है तो दूसरे की निकाल सकते हो तो किसे मly照 öelगlu आपने दूसेल्ज ली एग है कि एक की एमफ आपको पता हब तीक है. दूसरे की एमोफ आपने निकाल ली है अब आप इसी तरह से सेल्स को लगाओगे, L1 और L2 निकालोगे, आपके पास ये value निकल जाएगी, यहां से आप कर सकते हो, E1 is equal to L1 upon L2 multiply by E2, E2 की value डालोगे, E1 निकल जाएगी और ये accurately निकलता है, आही बात समझें, काफी आज के लिए, last topic इसके बार है internal resistance, एक सेल का internal resistance कै एक से निकाल जाएग जाएगी.